Hello everyone, welcome to my channel. आज हम class-10th term-1st Revision Test करेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर 1 क्या है, the degree of the polynomial t t की पावर 8 माइनस 3 टी की पावर 7 प्लस 2 टी की पावर 5 माइनस 6 टी की power square upon T square. तो कहा गया है जो एक्सप्रेशन दे रखी है, क्या है एक्सप्रेशन, टी की पावर 8 माइनस 3 टी की पावर 7 प्लस 2 टी की पावर 5 minus 6 T square upon T square. तो इसकी इसकी डिग्री क्या होगी, और डिग्री हमें पता है क्या होता है, डिग्री होता है हमारा हाईएस्ट पावर। तो देखिए यहाँ हाईएस्ट पावर क्या है, 8 है, ठीक है, 8 है, बट यहाँ देखिए डिनोमिनेटर में भी हमारा क्या है, टी की पावर स्क्वायर, टी की पावर स्क्वायर है। तो देखिए अगर हम पर्टिकुलर टी की पावर स्क्वायर को हर एक पर्टिकुलर टर्म के साथ डिवाइड करेंगे तो क्या, क्या टर्म बनेगी। तो वैसे हमें हाईएस्ट पावर से मतलब, तो हम सिर्फ हाईएस्ट पावर से करके देख लेते हैं। टी की पावर 8, टी की पावर 8 के नीचे क्या आ जाएगा, टी की पावर स्क्वायर, सिंपल आएगा। और हमने सीखा है टी की सेम सेम पावर होती, मतलब जब हमारे डिवीजन में पावर तो पावर क्या हो जाती है, माइनस हो जाती है। तो ये क्या हो जाएगा, 8 माइनस 2, यानी पावर माइनस होके कितना आएगी, टी की पावर 6। तो हाईएस्ट पावर क्या हो गया, हाईएस्ट पावर वाले की 6, तो इसकी डिग्री क्या हो जाएगा, बी पार्ट, जो कि है 6। ठीक है स्टूडेंट, इजीली हमें पता है पावर में हम जो डिवाइड होता है उसमें हम क्या करते हैं, पावर्स को माइनस कर देते हैं। पर्टिकुलर सबको करके हम वो भी देख सकते हैं, बट इजीली टर्म ये है कि आप हाईएस्ट पावर के साथ डिवाइड कर लीजिए टी की पावर स्क्वायर को, इजीली हो जाएगा, टाइम कंज्यूमिंग नहीं होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सेकंड क्वेश्चन देखिए students, in the given figure, ये जो हमें फिगर गिवन है इसमें क्या है, डीई, डीई पैरेलल है बीसी के, तो पैरेलल का हम साइन ऐसे एरो में लगाते हैं, डीई पैरेलल है बीसी के। इफ एडी, एडी कितना है, 3 सेंटीमीटर, एंड डीबी, डीबी कितना है, 4 सेंटीमीटर, एंड एई, एई कितना है, 6 centimetre, then the value of EC, तो वैल्यू किसकी निकालनी है, ईसी की, दिस वन, ओके, ईसी की वैल्यू निकालनी है। तो पहले आप सब खुद ट्राई कीजिएगा, ऐसे वीडियो पॉज करके खुद ट्राई कीजिएगा क्योंकि Revision Test है, देन चेक कीजिएगा सही है कि गलत है। ओके, मैं इसमें ऑप्शंस लिखना भूल गई, एक मिनट ऑप्शंस लिख लेते हैं। देखिए स्टूडेंट्स ट्राई कीजिए इसे एक बार और उसके बाद देखिए आपका आंसर सही आता है कि नहीं आता। देखिए हमने थ्योरम सीखी हुई है, एनसीईआरटी में थ्योरम है। थ्योरम हमें सिंपली पता है जो हमें डीई पैरेलल दिया जाता है बीसी के किसी एक ट्रायंगल में, ट्रायंगल वाली फॉर्म में, तो उसमें क्या होता है, उसमें क्या होता है हमारा होता है एडी अपॉन डीबी, will be equals to A upon E C. ये हमारी थ्योरम होती है, सिमिलर ट्रायंगल्स की फॉर्म हमारी एक थ्योरम होती है, ठीक है। Then now put the values जो जो गिवन है। ए डी कितना है हमारा, यहाँ लिख लेते हैं थ्री, then D B कितना है हमारा फोर, ए ई कितना है हमारा सिक्स, और ई सी हमें क्या करना है, निकालना है। आप इजीली निकाल सकते हैं इसको। तो देखिए क्या आ जाएगा ये, यहाँ से कैंसिल आउट कर लेते हैं, थ्री टू जा six, then E C will be equal to four, इसके साथ मल्टीप्लाई में फोर टू जा एट सेंटीमीटर, ठीक है। सिंपल सा था, बहुत इजी क्वेश्चन है। आप इसमें जो थ्योरम है उसे या उसको लगाइए, इजीली आंसर आ जाएगा। A D upon D B, A E upon E C की हमारी थ्योरम कहलाती है इसकी वजह। और यहाँ इजीली हमें पता चलेगा, थ्योरम हमें एक चीज और बताती है, यहाँ थ्री है, थ्री का डबल यहाँ सिक्स हो जाता है, यहाँ फोर है, यहाँ का फोर का डबल क्या हो जाएगा, यहाँ पर एट हो जाता है सिंपली, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया हमारा students A part, eight centimetre. Now next question, third question देखिए student, if sine theta equals to one by two and theta is an acute angle, then three cos theta minus four cos cube theta is equal to. आपको पता ही है ये ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन है। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन में क्या करते हैं, पहले आप वीडियो पॉज कीजिए, उसके बाद ट्राई कीजिए कि सही है कि नहीं है, ठीक है, फिर चेक कीजिएगा। तो ऐसे क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, हम पहले यहाँ निकालते हैं थीटा की वैल्यू। तो हमें क्या दे रखा है, sine theta equals to one by two, ठीक है। अब देखिए आपको टेबल लर्न होनी चाहिए या टेबल बनानी आनी चाहिए। तो आप देखिए sine theta equals to one by two, sine theta equals to one by two यानी साइन थीटा, साइन कब वन बाई टू होता है, साइन थर्टी पे। तो थीटा will be, यहाँ से साइन से साइन कैंसिल आउट होगा तो यहाँ हो जाएगा sine theta will be equals to thirty degree. Simply आपको याद होना चाहिए टेबल पूरी अच्छी तरह से या फिर बनानी आनी चाहिए, तब जाके आप क्वेश्चंस कर सकते हैं। ट्रिग्नोमेट्री पूरी बेस हमारी उसकी टेबल पे है, ठीक है। अब देखिए वैल्यूज पुट कर दीजिए थ्री कॉस थीटा। देखिए क्वेश्चन क्या था, three cos theta minus four cos cube theta, इसकी वैल्यू निकालनी है। आप थीटा की वैल्यू रख देते हैं three multiply cos theta, cos theta means cos thirty minus four cos cube thirty, okay. अब कॉस थर्टी की वैल्यू क्या है ये आपको पता होना चाहिए, तब जाके आप क्वेश्चंस कर सकते हैं। तो कॉस थर्टी हमारा क्या होता है student, root three by two. तो लिख लेते हैं three multiply root three by two minus four cube करना है, यानी रूट थ्री बाई टू का क्यूब, this one, okay. अब आपको ये सॉल्व करना इजीली आता ही है, ठीक है, इसे कर लेते हैं। क्या हो जाएगा ये, ये हो जाएगा हमारा three root three upon two minus, यहाँ क्या हो जाएगा देखिए फोर को फोर रहने दीजिए, इसको ऐसे लिख लीजिए रूट थ्री अपॉन टू का होल क्यूब है। होल क्यूब मतलब क्या होगा, देखिए होल क्यूब मतलब three by two multiply three by two And multiply three by two okay three by two multiply three by two three by two root three root three multi दोनों बाहर निकल के क्या हो जाएँगे? थ्री रूट थ्री क्योंकि ये दोनों एक रूट को मल्टीप्लाई करके थ्री रूट ये हो जाएगा हमारा एट तो इसे लिख सकते हैं three root three upon eight अब फोर इससे कैंसिल आउट होता है तो फोर टू जा एट ठीक है? नाउ क्या हो गया? Three root three minus three root three ये प्लस का है, ये माइनस का है। दोनों कैंसिल आउट करके क्या आ जाएगा हमारा? ज़ीरो I hope easily समझ में आ गया होगा। सिंपली हमने सॉल्व किया हुआ है, ठीक है? ये मल्टीप्लीकेशन आपको आती होगी इजीली सा, ठीक है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ए पार्ट जो कि है ज़ीरो ठीक है? Now next question fourth question देखिए student if two and three are zeros of a polynomial three x square minus two k x plus two m then value of k and m are तो क्या बोला गया है? टू और थ्री क्या देखिए जीरोस दे रखे हमें इस पॉलिनोमियल की। तो निकालनी है हमें के एंड एम की वैल्यू ठीक है? बहुत सिंपल क्वेश्चन है स्टूडेंट्स आप कर सकते हैं इजीली आपको पता होना चाहिए, ठीक है? तो देखिए हमें पता है टू एंड थ्री क्या है? जीरोज है, ठीक है? सभी आप पॉज करके वीडियो फिर खुद ट्राई कीजिएगा, ठीक है? हमारा टू और थ्री क्या है? जीरोज ऑफ़ द पॉलिनोमियल और हमने सीखा है, क्या होता है? हमें दो प्रॉपर्टीज़ पता है जीरोज ऑफ़ द पॉलिनोमियल ये तो sum of the sum of the polynomial इसको मान लेते हैं अल्फ़ा इसे बीटा मान लेते हैं, ठीक है? जो इजीली टर्म्स होती है हमारी। तो क्या होता है? Sum of zeros sum of zeros मतलब अल्फ़ा प्लस बीटा क्या होता है अल्फ़ा प्लस बीटा हमारा? हमें पता है अल्फ़ा प्लस बीटा होता है हमारा minus b by a simple सा माइनस बी बाय ए ठीक है? अब देखो जो इक्वेशन है, इसमें बी टर्म कौन सी होगी? हमें पता है बी टर्म कौन सी होगी? ये वाली। जो एक्सपोनेंट होता है एक्स का, वो हमारी बी टर्म होती है, ठीक है? तो वैल्यूज़ पुट कर लेते हैं। क्या हो जाएगा? माइनस तो बाहर आ जाएगा, इसका माइनस और इसके पास भी माइनस है तो इसे लिख लेंगे माइनस टू के ठीक है? A a means x square की कॉफिशिएंट जो कि क्या है? थ्री तो ये क्या हो जाएगा हमारा? माइ ये हो जाएगा हमारा two k upon three simple सा, ठीक है? नाउ आप हमें पता है सम ऑफ़ जीरोज होता है, ऐसे हमारा क्या होता है? एक प्रोडक्ट ऑफ़ जीरोज ठीक है? तो ये भी निकाल लेते हैं प्रोडक्ट ऑफ़ जीरोज निकालते हैं। That is x alpha plus beta will be equals to क्या होता है? सी बाय ए ठीक है? सी हमारे यहाँ क्या है? टू एम जो कॉफिशिएंट टर्म होती है, और ए हमारा क्या है यहाँ? अगेन यहाँ हमारा ए क्या हो जाएगा? थ्री ठीक है? तो ये हमारी वन इक्वेशन होगी, ये हमारी टू इक्वेशन होगी।
देखिए सम ऑफ़ जीरोस निकल गया और प्रोडक्ट ऑफ़ जीरोस निकल गया। अब इनसे हम निकालेंगे एम और के की वैल्यू, ठीक है। तो देख लीजिए, कर लेते हैं। अल्फा प्लस बीटा हमने निकाल लिया था, अल्फा प्लस बीटा क्या आया था हमारा two k upon three. Alpha plus beta यहाँ क्या है, अल्फा प्लस बीटा क्या है हमारा टू एंड थ्री, यानी टू प्लस जीरोस तो है ना, सिंपल सा लिखते टू के अपॉन थ्री। और इसे अगर हम सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, simply five will be equals to two k upon three, ठीक है। एंड अगेन सॉल्व करेंगे तो इसमें क्या आ जाएगा हमारा, देखिए फाइव थ्री फिफ्टीन, यानी फिफ्टीन अपॉन क्या टू, यानी ये के की वैल्यू क्या होगी फिफ्टीन अपॉन टू, ठीक है। के की वैल्यू फिफ्टीन अपॉन टू होगी सिंपल से। सॉल्व करेंगे तो आपको पता चल। अब देखिए आप निकालेंगे अल्फा बीटा, अल्फा बीटा हमें गिवन किया था, क्या आया हमारा two m upon three, simple सा। अल्फा बीटा मीन्स यानी टू मल्टीप्लाई थ्री, क्योंकि अल्फा बीटा क्या है हमारे टू एंड थ्री है। यहाँ कर लेते two m upon three, two से टू कैंसिल आउट कर दीजिए सिंपल सा, तो ये हो जाएगा m will be equal to nine, three three जा nine, m will be equal to nine. Easily आप सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ हमारी के और एम की वैल्यू आ गई है और हमें जो निकालनी यही थी के एंड एम की वैल्यू। ये किस ऑप्शन में हमारा nine and fifteen upon two कौन सा ऑप्शन है, सी ऑप्शन। तो C option is your right answer. Now next question, fifth question देखिए student, if triangle A B C and D E F, दो ट्रायंगल है A B C and D F, उसमें क्या है angle B equals to angle E, angle F equals to angle C and A B equals to three times of D E, then both triangles are, जो दोनों ट्रायंगल्स होंगे वो क्या होंगे, या congruent but not similar, congruent होंगे बट सिमिलर नहीं होंगे, similar but not congruent, neither congruent non similar, congruent and similar, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन से हम पहले एक बार फिगर बना लेते हैं जिससे आपको इजीली समझ में आ जाएगा, ठीक है। ऐसे ही करना है आपको। देखिए ट्रायंगल बना देते हैं हम दो जो हमें गिवन है, ए बी सी एक ट्रायंगल, नेक्स्ट दूसरा क्या ट्रायंगल है डी ई एफ। अब जो वैल्यूज है वो पुट कर लेते हैं। एंगल बी एंगल ई के इक्वल्स है, यानी एंगल बी इक्वल है एंगल ई के, angle B equals to angle E है, angle F equals to angle C, angle F double sign कर दिया मैंने यहाँ पर, एंगल एफ किसके है एंगल सी के। ओके, नाउ क्या दिया है ए बी, जो ए बी है वो थ्री टाइम्स है किसका डी ई के। ए बी क्या है three times of D E, ठीक है। अब देखिए आपको पता है कॉन्ग्रेंट्स में क्या होता है, कॉन्ग्रेंट में क्या होता है जो ये ए बी होता है वो इक्वल होता है डी ई के। तो यहाँ देखिए ए बी क्या है three times of D E है, तो इससे क्या पता चला हमें कॉन्ग्रेंट तो नहीं हो सकता। अब देखिए कॉन्ग्रेंट नहीं होगा तो क्या होगा, सिमिलर देख लेते हैं। सिमिलर में हमारी क्या प्रॉपर्टी, रेशियोज इक्वल होते हैं, ये रेशियो अपॉन ये रेशियो, ये रेशियो अपॉन ये रेशियो, ये रेशियो अपॉन ये इक्वल्स टू होते हैं, ठीक है, सिंपली होते हैं। और एंगल्स का भी रेशियो, एंगल्स भी इक्वल होते हैं, अगर रेशियोज इक्वल होते हैं एंगल्स भी इक्वल होते हैं। Angle B equals to angle E, और angle C equals to angle F. तो सिमिलर वाली प्रॉपर्टी से एंगल ए ए वाली प्रॉपर्टी से ये ट्रायंगल्स दोनों क्या हो जाएंगे, सिमिलर हो जाएंगे, क्योंकि एंगल बी इक्वल है एंगल ई के और एंगल सी इक्वल है एंगल एफ के। आई होप आपको समझ में, एंगल बी इक्वल है एंगल ई के और एंगल सी इक्वल है एंगल एफ के, तो ए ए प्रॉपर्टी से ये सिमिलर हो जाएंगे। तो ऑप्शन कौन सा होगा, congruent but not similar. Congruent तो है नहीं क्योंकि ए बी जो है 3 टाइम्स ऑफ डी ई है और कॉन्ग्रेंट में हमारे सेम सेम होते हैं इक्वल, ठीक है। नेक्स्ट कौन सा है, सिमिलर बट नॉट कॉन्ग्रेंट, तो ये हो सकता है सिमिलर तो है बट क्या है, कॉन्ग्रेंट नहीं है, तो B is your right answer. Okay, आप इन्हें सभी को ट्राई कीजिएगा खुद से, देन आंसर चेक कीजिएगा। बाकी क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thank you students.